हलो गुड इबनिंग फ्रेंड्स हाओ आई यू आप लोग कैसे सब ठीक टक सब बड़ी आपका दोस्तों में गोस आज पिर ग्राउंड पर आया है और आज संडे है आज काफी सारी क्लब्स आई हुई है यहाँ पर ग्राउंड पर आज 10 से भी ज्यादा क्लब्स है और बहु लड़ने को पहुंच चला आगे बढ़ता चला जाएगा लड़ने के लिए आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं दूर दूर तक पतंगे फैली हुई है पतंग उडाने का इतिहास जो है बहुत पुराना है लग बग 5,000 साल पुराना इतिहास है पतंग उडाने का जब से मक थी तब मकर संक्रांती से लेकर के वसंद पंचमी तक पतंग उडाये जाते थे और लेकिन तब पतंगे लड़ाई नहीं जाती थी सिर्फ सौक के लिए उडाये जाता था लेकिन काईट फैटिंग का पतंग लडाने का जो इतिहास है वो 300 साल पुराना है वो नवाबों के स वमेंसे सुरू हुआ यह चलन और आज भी चला आ रहा है लेकिन क्लब काईट फैटिंग का इतिहास बहुत जादा पुराना नहीं है इस सिर्फ 20 साल पुराना है 80 येर्स पुराना है और आज जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यह कलप काईट फैटिंग कही दिखा रहा हू अपी स्क्रीन पे देख सकते हैं दो पतंगे लड़ने के लिए बिल्कुल पूरी त्यारी ले चुकी है नीचे वाला लेफ्ट हैट साइट बे था उतने खीचना सुरू किया उपर वाले को काड़ दिया बहुत ही बढ़िया इसने काटा बहुत बढ़िया इसने बहुत पेच को देख करके मजा आगया इस पेच को देख करके बहुत ही बढ़िया पेच काटा अभी आप इस स्क्रीन पे ये पतंगे देख सकते हैं ये पतंगे आगे जाकर के लड़ेंगी कई सारी पतंगे हैं ये सारी पतंगे आगे जाकर के लड़ेंगी और काफी सारी पतंग खाके आगे गई भी हुई हैं वो भी आप देख सकते हैं उससे भी आगे गए हैं भुष्ट दूर तक पेज़ बहु anh चुका है COMM पतंगे आपस में लड़ेंगी जिस टेम लड़ेगी मैं उसका वीडियो बना करके आपको दिखाऊंगा अभी आप देख सकते हैं दो पेज फिर फिरा हुआ है जो लेफ्ट हैंड साइट से वो नीचे से लड़ा रहा है और राइट हैंड साइड वाला उपर से लड़ा रहा उसको जो है green signal मिला हुआ था उसको एकदम green light मिला हुआ था उसने रोकना भी नहीं था थपकी भी नहीं माना था कुछ भी नहीं करना था सपाट खीसता हुआ चला गया और उसने काट दिया बहुत अच्छा पेज काटा मजा आ गया देख करके वेरी निस अच्छा अब मैं